दोस्तों, कर्नाटक के इलेक्शन के बाद देखा जा रहा है कि कांग्रेस जो है अपने फुल फॉर्म में आई हुई है और जब से राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा शुरू किया, उसके बाद से तो राहुल गांधी भी वजूद में आ गए हैं और पूरी डूबी हुई जो नैया थी वो दोबारा वापस कांग्रेस के रूप में उभर के आ रही हैं। मैं आपको बता दूं कि कर्नाटक में जिस तरह से बीजेपी का सुपड़ा साफ हुआ है, उसी तरह से पूरे भारत में कांग्रेस का नाम भी हुआ है। तो आइए हम बात करते हैं कि ऐसे युवा से जो कांग्रेस के युवा कांग्रेस के पदाधिकारी हैं, अध्यक्ष हैं, पश्चिम नागपुर के अध्यक्ष हैं, रिजवान खान साहब मेरे साथ बैठे हैं और हम बात करेंगे, चर्चा करेंगे कुछ इन मुद्दों पर, राजनीतिक मुद्दों पर, क्योंकि जब से युवा राजीव गांधी ने अपने हाथ में कांग्रेस की बागडोर संभाली है तो कई युवा जो है उनके साथ कंधे से कंधा लगा के खड़े हैं और कांग्रेस का निष्ठपन होकर कांग्रेस का साथ दे रहे हैं। तो रिजवान साहब मेरे साथ बैठे हैं और साथ ही साथ सबसे पहले तो मैं आपको, आपके आज जन्मदिन है, आपका छब्बीसवां जन्मदिन है, तो हमारे T N N twenty four news channel की तरफ से आपको ढेर सारी शुभकामनाएं आपके जन्मदिन पर।
शुक्रिया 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 शुक्रिया, बहुत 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 शुक्रिया आप लोग का। बहुत
सवाल करते हैं शुरू और चलते हैं आगे, बढ़ते हैं कि युवा नेता कैसे जुड़ रहे हैं कांग्रेस से। और पश्चिम नागपुर के जो रिजवान साहब हैं, जो युवा कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, आज ही उन्हें पद मिली है और आज ही उनका जन्मदिन है, तो उसके साथ साथ हम आ, उनके जन्मदिन की और पद मिलने की खुशी में उनको बहुत बहुत मुबारकबाद देते हैं। आ, आपका आज जन्मदिन है और आज ही पद मिली है, कौन सी पद मिली है वो बताइए।
मेरे को युवा कांग्रेस पश्चिम नागपुर के अध्यक्ष की पद मिली है और ये पद को दिलाने में मेरे को विकास ठाकरे का काफ़ी मार्गदर्शन रहा है, तौसीफ़ खान का काफ़ी मार्गदर्शन रहा है और अपना बंटी बाबा, बंटी दादा शिड़के का काफ़ी मार्गदर्शन रहा है, क्योंकि मैंने मेहनत की और ये सब चीज़ों के लिए मेहनत का फल मेरे को अब जाके मिला है और मिला भी तो मेरे को इतनी अच्छी तारीख पे मिला है जिस दिन मेरा जन्मदिन है उसी दिन मिला है, एक गिफ्ट मिला है मेरे को।
हाँ, एक गिफ्ट, एक गिफ्ट मिला है आपको कि आपके जन्मदिन पर पद मिली है आपको।
मेरे को आ, मेरे जन्मदिन पे पद मिली है और ये पद मेरी बहुत दिन से मैं ये पद के पीछे पड़ा था, अब जाके मुकम्मल अल्लाह ने ये पद कराया है मेरे लिए।
मतलब आपका काम देखकर, आपका वर्क देखकर, जो आप लोगों के पीछे हम भी ऑब्जर्व करते हैं आपको, आप काफ़ी काम करते हैं लोगों के, गरीब लोगों के काम करते हैं, हॉस्पिटलों के काम करते हैं, पुलिस स्टेशनों के भी काम करते हैं, तो आगे आपका क्या करने का इरादा है, आप कैसे कर पाएंगे आगे?
मेरे को कोई राजनीति नहीं करना, कोई इलेक्शन नहीं लड़ना, सिर्फ मेरे को गरीबों की मदद करना। जहाँ गरीब परेशान है वहाँ मैं खड़े रहूँगा, जहाँ जो गरीब परेशान है, बेहाल है, बेसहारा है, वहाँ मैं खड़े रहूँगा। कभी भी आधी रात को आप मेरे को कांटेक्ट करें, मैं हाजिर रहूँगा आपकी सेवाओं में।
क्या कहेंगे कि 2024 में अभी इलेक्शन होने वाले हैं, इलेक्शन की तैयारियां चल रही है, तो आप यूके, आप युवा कांग्रेस के अध्यक्ष पश्चिम नागपुर से। तो क्या कहना चाहेंगे इलेक्शन के माहौल में?
इलेक्शन का माहौल तो ऐसा है, देखो अभी यहाँ अपना जो पकड़ बनी है, विकास जो हमारे जो एमएलए है विकास भाऊ ठाकरे, उनकी काफ़ी अच्छी पकड़ बना चुके हैं वो। हर जगह जगह यानी जा जा के वो कोई भी रहे, छोटा आदमी रहे, बड़ा आदमी रहे, वो इंसान ऐसा है कि किसी से भी बराबर से मिलता है, सबको इज्जत देते हैं, छोटा रहे बड़ा रहे, हर किसी की रिस्पेक्ट करके वो आदमी काम कर रहा है और उससे काफ़ी यूथ जुड़ा है और मैं भी उनसे जुड़ा हुआ हूँ, वो मेरा नेता है।
राहुल गांधी के बारे में क्या कहेंगे आपके? राहुल गांधी ने पद यात्रा पूरे कश्मीर से कन्याकुमारी तक किया है, उसके बाद में लगातार वो कर्नाटक के इलेक्शन में रहे और विजय भी हासिल किया, उन्होंने जीत हासिल किया। क्या आपको लगता है कि 2024 में इसी तरह से कांग्रेस आएगी या फिर बीजेपी?
कर्नाटक तो अभी सिर्फ झांकी है, पूरा हिंदुस्तान अभी बाकी है, अभी पूरा हिंदुस्तान पे राज करना है सिर्फ। इंशाल्लाह अपन महाराष्ट्र में भी अपनी सरकार बनाएंगे बहुत जल्दी।
महाराष्ट्र में सरकार बहुत जल्द बनाएंगे और बिल्कुल, क्योंकि कांग्रेस जो है अपने फुल फॉर्म में है और देखा ये जा रहा है कि कई जगहों पर जो है वो बीजेपी की किस तरह से आफत हो रही है और किस तरह से उन्हें बाहर घसीटा जा रहा है, ये भी हमें देखने को मिल रहा है। रिजवान साहब, आप कितने सालों से, कितने वर्षों से राजनीति में?
सर मेरे को हो गया आठ साल टोटल, मैं आठ साल से मेहनत कर रहा हूँ कांग्रेस के लिए।
अच्छा, ऐसा कोई पल जो ऐसा मोमेंट जो आपके दिमाग में आए या दिल में आए कि ऐसा कोई हादसा होगा जो आपके, आप जिसने आपके अतीत को और आपको झिझोड़ के रख दिया होगा?
परसों कल ही परसों की बात है, कल हाईवे पे अपना एबीएस फिटनेस जिम के पास असल में एक बच्चा था अपने वाला, याया नाम था उसका, सोलह सत्रह साल का बच्चा था, उसका दसवीं का रिजल्ट आया था।
जी हाँ।
वो बच्चे के 91 परसेंट आए थे। वो बच्चा अपने घर से निकला है और एबीएस फिटनेस के सामने उसका एक्सीडेंट हुआ है। इतने बुरी तरह वो एक्सीडेंट हुआ है क्या मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। वो बच्चे को कोई उठा नहीं रहा था, तो मेरा एक दोस्त है आकिब नाम का, उसने वो बच्चे को उठाया है और उसका जो भी था उसका यानी सर से बहुत ब्लडिंग, नाक से ब्लडिंग, मुंह से ब्लडिंग, यानी हमको देखना नहीं हुआ तो रूह काँप गई देखते से। तो उसको जब एलेक्सेस लेके गए, एलेक्सेस जाने के पहले ही उसने हार्ली डेविडसन शोरूम के सामने दम तोड़ दिया वो बच्चे ने। तो वो मंज़र देखा नहीं गया, हमको बहुत तकलीफ हुई वो मंज़र देख के, क्योंकि बहुत दुखदायक था, क्योंकि उसके माँ बाप नहीं समझ रहे थे।
बड़ा दुखदायक था,
असल में उनका एक लौता लौता बच्चा था, वो चले गया। और मैं गुजारिश करूँगा सरकार से क्या ये यहाँ से हाईवे से ट्रक बंद कराए, मेरी एक रिक्वेस्ट है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मैं आपको थोड़ी सी जानकारी दे दूं, ये याहिया जो बच्चा था, ये 16 साल का बच्चा था, इसके फादर का नाम था जाफ़र खान, जा, मोहम्मद जाफ़र साहब था, और ये गांधी लेआउट यानी कि रिंग रोड आ, के पास में रहते थे। और ये बच्चा हाल ही में दसवीं पास किया था, क्योंकि दसवीं का रिजल्ट आया है और दसवीं का पास, दसवीं पास करने के बाद बच्चा खुशी में था। अपने परिवार से कहा कि मैं मिठाई बांटने, मिठाई रिश्तेदारों में बांटने के लिए वो रिंग रोड पे निकला और ये हादसा एक कार वाले ने इस याहिया 16 साल के बच्चे को उड़ा कर निकल गया, चले गया। और वो बच्चा जिस जो एक ही कुल का एक था, उनकी संतान जो है जाफ़र, मोहम्मद जाफ़र साहब की, वो एक ही संतान थी। बड़ा दुखदायक वो वाक़या अभी दो तारीख की दो तारीख की रात पौने दस बजे का, पौने ग्यारह बजे का वो वाक़या है और बड़ा दुखदायक था। पूरे इलाके में, पश्चिम नागपुर में मातम सा छाया हुआ था, क्योंकि वो बच्चा बहुत ही मासूम और अच्छा बच्चा था। चलिए बात करते हैं कि अब आगे क्या करने का इरादा है आपका, क्या प्लानिंग करते हैं आप?
आगे कुछ नहीं, सिर्फ आगे हम सपोर्ट करेंगे विकास भाऊ ठाकरे को, क्योंकि वो हमारे नेता है। हम उनको पूरा सपोर्ट है हमारा उनको, और जो भी हमारे यूथ कांग्रेस हमारे से जुड़े हुए हमारे जितने भी लोग हैं, मैं सबका दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ मेरे को यहाँ तक पहुँचाने के लिए, सबका दिल से धन्यवाद करता हूँ।
अब एक एक बात बताइए कि आपकी जो टीम है और आप वर्क करते हैं, लेकिन जो T N N twenty four news channel के स्क्रीन पे आपको देख रहे हैं, तो आप वो आपसे क्या उम्मीद रखेंगे, किस तरह के आप उनके काम करेंगे, ऐसे कौन से काम के लिए आप टीएनएन से वादा कर रहे हैं जो आप उनका काम करेंगे?
मैं किसी का भी काम रहे, कोई भी जात का रहे, मेरे पास जो जात का आता मैं उसका काम करता हूँ। मैं कभी किसी के साथ भेदभाव नहीं करता हूँ। मेरे पास असल में राशन कार्ड के, गडर के, सफाई के और कचरे के हर हर चीज़ की फैसिलिटी मैं अपने बस्ती वालों को देता हूँ। कुछ भी अगर आपको मेरी बस्ती में आप एक बार आके देख लो, आपको कहीं गंदगी नज़र नहीं आएंगी, कहीं कुछ नज़र नहीं आएगा, क्योंकि मैं अपनी बस्ती को पूरा साफ़ रखता हूँ। और मैं इंशाल्लाह यही सोचूंगा आगे कि जैसी अभी पूरा एक इलाका साफ़ है, वैसी पूरा नागपुर शहर साफ़ रहे, स्वच्छ रहे और अच्छा रहे।
बिल्कुल, स्वच्छता अभियान की तरह अगर हम बात करते हैं तो।